Hello friends, Yash study hub में आपका स्वागत है। English grammar की स्पेशली अगर आप क्लास देख रहे हैं तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। स्पेशली ये BARC से रिलेटेड क्लासेस हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ BARC के लिए ही हैं। आप एसएससी या बैंक की तैयारी कर रहे हैं उसमें भी ये बेनिफिशियल हैं। और आज का सेशन है English grammar की प्रैक्टिस में वोकैब प्लस सिनोनिम्स, यानी आप एक ही वीडियो में सिनोनिम जानेंगे और वोकैब की भी आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। तो ये टू इन वन क्लास है आपकी। और कुछ वर्ड जो आपने सुने हैं लेकिन हिंदी मीनिंग बहुत कम लोगों को पता होते हैं, वो सब आप समझेंगे आज। सिक्सटीन्थ डे की क्लास है, बाकी क्लासें आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। चैनल को सब्सक्राइब करें जिन्होंने नहीं किया है और कंटिन्यू करें पढ़ाई को। शुरू करते हैं वीडियो। देखिए फॉर्मेट क्या है। पहला क्वेश्चन ये है, आपको एक वर्ड दिया जाएगा, चार ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको इसमें बताना है सिनोनिम कौन सा है। सिनोनिम मीन्स समानार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द, यानी जो सेम मीनिंग रखते हैं वो आपको बताना है। तो इससे एक स्लाइड से आपको पांच वर्ड याद होंगे। इस तरीके से जो भी हैं हमारी स्लाइडें सारी मिला के आपको पैंतालीस पचास वर्ड याद हो जाएंगे। तो इम्पोर्टेंट क्लास है, पूरी देखा करिए क्लास। पहला वर्ड है रैम्पेंट। ऑप्शन है impious, pure, aggressive, irrelevant. Rampant का मतलब होता है अग्रेसिव रहना, यानी आक्रामक, आक्रोश में भरा हुआ। तो इसका सिनोनिम हो जाएगा aggressive. Option number C right answer है। बाकी वर्ड पे नजर डालते हैं। इम्पियस का मतलब होता है अधर्मी, प्योर का मतलब शुद्ध, इररिलेवेंट का मतलब असंगत। नेक्स्ट वर्ड है इर्गो। ऑप्शन है generally, scarcely, often, therefore. Ergo word का मतलब होता है कंक्लूजन, परिणाम, परिणामतः। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इसका सिनोनिम हो जाएगा। देयरफॉर का मतलब भी होता है परिणामतः। तो बाकी वर्ड्स पे नज़र डालते हैं। इसका एक और मीनिंग होता है कॉन्सिक्वेंटली, इसको भी हम बोलते हैं परिणामतः। जनरली का मतलब होता है सामान्यतः, ऑफन का मतलब होता है अक्सर, स्कैर्सली का मतलब होता है कठिनता से। नेक्स्ट वर्ड है आपका इवेंस। इवेंस ऑप्शन है चार, इलास्टिक, डिस्क्लोज, डिमाइस और मोक। इवेंस का मतलब होता है कोई चीज खुल के बाहर आ जाए, डिस्क्लोज हो जाए, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा डिस्क्लोज।
बाकी वर्ड्स में नज़र डालते हैं। इविंस का मतलब प्रकट करना या डिस्क्लोज हो जाना। इलास्टिक का मतलब होता है लचकदार। डिमाइस का मतलब होता है निधन, मृत्यु। और मोक का मतलब होता है नकली। जो हम मॉक टेस्ट देते हैं इसका मतलब होता है वो नकली टेस्ट दे रहे हैं, हम उसी के पैटर्न पे टेस्ट दे रहे हैं, तो उस मॉक का मतलब होता है नकली। नेक्स्ट वर्ड है स्प्लेंडिफेरस। ऑप्शन है ऑस्टेंटेटियस, टेरिबल, हिलेरियस, इंटरेस्टिंग। देखिए स्प्लेंडिफेरस का मतलब होता है दिखावटी, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा ऑस्टेंटेटियस। ये वर्ड अच्छे हैं, कठिन है, इसलिए इनके जो वर्ड इस तरीके के होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए है, जो कि स्प्लेंडिफेरस का सिनोनिम हो गया ऑस्टेंटेटियस। इसका मतलब होता है दिखावटी। बाकी वर्ड देखते हैं। टेरिबल मीन्स भयानक, हिलेरियस मीन्स प्रसन्न, इंटरेस्टिंग मीन्स दिलचस्प। पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम में, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट वर्ड है क्लैंडेस्टाइन। क्लैंडेस्टाइन बहुत अच्छा वर्ड है। ऑप्शन है डिस्टिंक्ट, ऑडिबल, विजिबल, ऑकल्ट। देखिए क्लैंडेस्टाइन का मतलब होता है कोई चीज़ छिपी हुई यानी गुप्त, तो इसका option number D right answer हो जाएगा ऑकल्ट। ऑकल्ट का मतलब होता है गुप्त। बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। डिस्टिंक्ट का मतलब होता है अलग, कोई चीज़ अलग से दिखे। ऑडिबल का मतलब जो सुनने लायक हो, जिसको सुना जा सके। विजिबल मीन्स जो साफ दिखाई पड़े। नेक्स्ट वर्ड है परसीव। ऑप्शन है deem, drizzle, fair, sizzle. Perceive का मतलब होता है कोई चीज़ को समझना, टू अंडरस्टैंड। तो डीम इसका सिनोनिम हो जाएगा डीम। डीम का मतलब होता है समझना। बाकी वर्ड्स देखते हैं। ड्रिजल का मतलब होता है बूंदाबांदी। फेयर का मतलब तो आपको पता ही होगा, निष्पक्ष होना। और सिजल का मतलब होता है कड़ाके की धूप यानी सिजलिंग वेदर जिसको बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड रम्पस, अच्छा वर्ड है। ऑप्शन है confine, summon, dispute, ignore. Rumpus का मतलब होता है झगड़ा, लड़ाई, विवाद। तो रम्पस का सिनोनिम क्या हो जाएगा? डिस्प्यूट, जिसका मतलब होता है विवाद। बाकी वर्ड्स देख लेते हैं। कन्फाइन का मतलब होता है सीमित, लिमिटेड। सम्मन का मतलब होता है पुकारना। ये निगेटिव वर्ड है क्योंकि ये ये कोर्ट और पुलिस की लाइन का वर्ड है, इसलिए ये निगेटिव वर्ड माना जाता है। सम्मन भेजती है कोर्ट किसी को पुकारने यानी हाजिर होने के लिए। और इग्नोर मीन्स नज़रअंदाज। नेक्स्ट वर्ड है स्नग।
ये नया वर्ड है, आपने शायद सुना होगा, स्नग। ऑप्शन है इसके हॉल्ट, प्लीजेंट, हाउंट, हरी। स्नग का मतलब होता है सुखद, यानी जो प्रसन्नता दे, सेटिस्फैक्शन दे जो, उसको बोलते हैं स्नग। तो इसका सिनोनिम हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्लीजेंट। बाकी वर्ड देख लेते हैं। हॉल्ट का मतलब होता है पड़ाव, इसको बताने की शायद ज़रूरत ना हो मुझे कि हॉल्ट क्या होता है। कहीं भी जा रहे हैं आप, थोड़ी देर के लिए ठहरे हैं आप, रेस्ट करने के लिए ही सही, तो उसको बोलते हैं हॉल्ट। प्लीजेंट का मतलब मैंने बताया सुखद। हाउंट का मतलब होता है बसेरा, कहीं पर रुक के ठहर के रात गुजारना, ये होता है हाउंट। हरी का मतलब जल्दी। ये थी आज की क्लास। बाकी पीडीएफ आपको मिली जाएगी टेलीग्राम में, तो ज्वाइन कर लें वहाँ से। प्लेलिस्ट में जाएं और जो भी आपने पंद्रह वीडियो सोलह वीडियो नहीं देखी हैं सारी देखें। सारे प्रैक्टिस सेशन हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, पैटर्न भी लेटेस्ट है, तो ये तीनों आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। वीडियो ज़रूर देखें, ख्याल रखें अपना। Bye, take care.